तो कैसे हैं प्यारे बच्चों, पिछली क्लास में हमने देखा था कि सेट क्या होता है और सेट को किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। आज हम जानेंगे कि सेट कितने तरह के होते हैं और कौन-कौन से सेट होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो पहला जो हमारा सेट है उसका नाम है एम्प्टी सेट, या फिर उसको बोलते हैं नल सेट, या फिर बोलते हैं वॉइड सेट। तीनों का मतलब एक ही है, मतलब कोई भी एलिमेंट ना हो। एक ऐसा सेट जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं मिलता उसको बोलते हैं हम नल सेट या फिर बोलते हैं वॉइड सेट। ठीक है, चलिए एग्जाम्पल के तौर पे देख लेते हैं। मान के चलिए मैंने बोला कि एक सेट है ए, उसमें बोला x such that x is less than 1 and x is a natural number. यहाँ पे क्या कहा गया है, यहाँ पे कहा गया है जो x होगा वो एक से एक छोटा होगा और जो x है वो नेचुरल नंबर है। तो अब यहाँ पे अगर आप सोचोगे तो ऐसा कोई नंबर बताओ जो एक से छोटा हो और वो नेचुरल नंबर हो, तो ऐसा कोई भी नहीं है। ठीक है, क्योंकि सबसे छोटा नंबर ही जो नेचुरल नंबर होता है वो 1 होता है, 1 से छोटा तो नेचुरल नंबर हो नहीं सकता। तो यहाँ पे इसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं आया। तो हम क्या करेंगे, इसको दिखाते कैसे हैं, इस सेट को दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, सिर्फ ब्रैकेट्स बना के छोड़ देंगे। ठीक है, या तो फिर आप इसको ऐसे दिखा सकते हो फाई, इसको बोलते हैं फाई। ठीक है, अगर कोई किसी सेट में कोई एलिमेंट नहीं मिलता उसको बोलते हैं हम नल सेट, और उसको हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। या तो फिर आप दोनों ब्रैकेट बना के छोड़ दो, या तो फिर आप फाई बना के छोड़ दो। याद रहे आपको ऐसा नहीं करना है कि आपने ब्रैकेट भी बना दिया और ब्रैकेट के अंदर फाई बना दिया, इसका मतलब ये नल सेट नहीं है, ये एम्प्टी सेट नहीं है, क्योंकि इसके अंदर आपने एक एलिमेंट भर दिया। ठीक है जी, चलिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं नल सेट के। <coughs> पहला एग्जाम्पल क्या है, पहला एग्जाम्पल कह रहा है कि the set of odd natural number divide by 2। अब आपको बताना है कि ज-, जो चार क्वेश्चन है इनमें से कौन सा आपका नल सेट है, कौन सा नल सेट नहीं है। तो पहला जो क्वेश्चन है उसमें बोल रहा है कि वो सारे नंबर जो 2 से डिवाइड होते हैं लेकिन वो ओड होने चाहिए। तो हमको ये तो पता है भाई कि ओड नंबर 2 से डिवाइड होता ही नहीं है, इसका मतलब ऐसा कोई नंबर नहीं है, तो हम बोलेंगे ये नल सेट है। ठीक है, दूसरा वाला the set of even prime number. अब इवन प्राइम नंबर क्या होता है, इवन प्राइम नंबर होता है आपका 2, तो इसमें एक एलिमेंट आ गया जी, तो ये आपका नल सेट नहीं है। क्वेश्चन नंबर 3 में बोल रहा है कि x such that x is a natural number, जहां पे x की वैल्यू क्या है, 5 से छोटी है और 7 से बड़ी है। अब बताओ ऐसा कैसे हो सकता है कि हमें वो वैल्यू लेनी है कि जो 5 से छोटी भी हो और 7 से बड़ी भी हो, तो इसका मतलब ये भी गलत है। ठीक है, अच्छा उसके बाद क्या कह रहा है कि y such that y is a point common to any two parallel lines, मतलब दो आपकी लाइंस है पैरेलल है और इन दोनों पैरेलल लाइंस के बीच में कोई एक ऐसा पॉइंट है जो कॉमन है। तो पहली बात कॉमन का मतलब है कि दोनों लाइन को काटना चाहिए, जब भी कॉमन आएगा, अगर काटेगी तो फिर पैरेलल कैसे होएगी, तो ये है आपका नल सेट। तो समझ में आ गया आप लोगों को नल सेट किसे कहते हैं, वॉइड सेट किसे कहते हैं।
अब हम बात करेंगे दूसरे तरह की सेट के बारे में जिसका नाम है फाइनाइट या फिर इनफाइनाइट। अभी फाइनाइट और इनफाइनाइट सेट क्या होता है? अगर किसी सेट के एलिमेंट आप गिन सकते हो तो उसको बोलेंगे हम फाइनाइट, अगर आप किसी सेट के एलिमेंट नहीं गिन सकते उसको बोलेंगे हम इनफाइनाइट। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई मैंने एक सेट लिया और मैंने कह दिया कि जो एक सेट है ये है आपका नेचुरल नंबर का सेट, तो नेचुरल नंबर मैंने बताया नहीं कहाँ तक जा रहे हैं, तो मैंने one two three four and dot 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 कर दूंगा, ठीक है। अब लास्ट के हमें नहीं पता तो हम क्या बोलेंगे, ये आपका इनफाइनाइट है। लेकिन अगर इसी तरह से मैं बोलता कि मैंने एक से लेके पांच तक गिनती लिखी है, तो यहाँ पे मैं गिन सकता हूँ कि मेरे टोटल जो एलिमेंट है वो पांच है, लास्ट का एलिमेंट मैं गिन सकता हूँ, है ना। जब आप एलिमेंट की काउंटिंग कर सकते हो या फिर उनको गिन सकते हो उनको हम फाइनाइट बोलेंगे, अदरवाइज वो इनफाइनाइट सेट कहलाएगा। जैसे कि यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है उसमें आपको बताना है ये फाइनाइट है या इनफाइनाइट है। आ, पहला क्वेश्चन बोला है कि the set of months of year, बताओ कितने हो, महीने होते हैं? बारह महीने होते हैं, गिन सकते हो ना, बिल्कुल। अच्छा क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो, वन टू थ्री और फिर यहाँ पे पीछे क्या हो गया, बिंदु लग गया, इसका मतलब ये आपका इनफाइनाइट है, ये फाइनाइट नहीं है, तो ये है इनफाइनाइट। अच्छा अगला तीसरा देखो, लास्ट का पता है हमको सौ हो गया, तो ये है फाइनाइट हो गया। और क्वेश्चन नंबर फोर में देखो, the set of numbers which are multiple of five, हमें ऐसे नंबर लिखने हैं जो पांच के मल्टीपल होंगे। तो पहला है पांच, दूसरा है दस, तीसरा है पंद्रह, फिर बीस, और ऐसे बहुत सारे नंबर है, कभी खत्म नहीं होंगे, तो हम क्या कर देंगे, डॉट कर देंगे, और ये हमें नहीं पता, तो ये हो गया इनफाइनाइट सेट। सिक्स में देखो कह रहा है कि the set of circles passing through the origin, हमें ऐसे सर्कल के सेट बनाने हैं जो ओरिजिन से पास होंगे। पहली बात तो यहाँ अगर मैं यहाँ पे ओरिजिन बनाता भी हूँ तो इस ओरिजिन से पता नहीं कितने सर्कल पास होंगे, आप गिन नहीं सकते, है ना, आप क्या कोई भी नहीं गिन सकता। तो ये क्या है, इनफाइनाइट है। तो ये है इनफाइनाइट सेट का एग्जाम्पल। उम्मीद है आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। और हम बढ़ते हैं अब तीसरे सेट के लिए जिसका नाम है इक्वल सेट। तो कह रहा है कि हम कब कहेंगे कि दो सेट इक्वल हैं, तो वहां पे आ, सिंपल सा लॉजिक है। अगर हम कहेंगे कि ए बराबर में बी है तो कंडीशन ये होगी कि ए के जितने एलिमेंट हैं बी के उतने ही एलिमेंट होने चाहिए। दूसरा, जो ए के एलिमेंट है वही बी के एलिमेंट होने चाहिए, उसको बोलेंगे हम इक्वल सेट। जैसे कि मान के चलिए एक सेट है हमारा, उसके अंदर है वन टू थ्री। अब एक और बी सेट है, उसके अंदर है हमारा टू वन थ्री। अब देखो जो एलिमेंट ए के अंदर है वही एलिमेंट बी के अंदर है, है ना। देखो ऑर्डर डिपेंड नहीं करता, आगे पीछे हो सकता है। तो ये यहाँ पे देखोगे दोनों के दोनों जो एलिमेंट है दोनों में सेम एलिमेंट है, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि जो ए है वो बराबर में बी है। लेकिन यहाँ पे ये भी देखना कि नंबर्स ऑफ एलिमेंट देख के मैं चले जाना है। जैसे कि यहाँ पे वन और टू ले लिया मैंने और यहाँ पे मैंने बी बोल दिया ए और बी, ठीक है। अब यहाँ पे देखोगे इसमें भी दो एलिमेंट है, इसमें भी दो एलिमेंट है, इसका मतलब ये नहीं दोनों बराबर हो गए, एलिमेंट दोनों के सेम है, लेकिन यहाँ पे देखोगे दोनों के जो एलिमेंट है वो अलग अलग है। बेशक इसमें दो एलिमेंट है, इसमें भी दो एलिमेंट है, नंबर्स ऑफ एलिमेंट सेम हो सकते हैं, लेकिन अगर वही एलिमेंट होंगे तभी हम बोलेंगे। तो इस केस में बोलेंगे ए और बी बराबर नहीं है। समझ में आ गया आप लोगों को? तो इसके कुछ एग्जाम्पल देखो, आपको बताना है कि इसमें आपका कौन सा सेट इक्वल है, कौन सा सेट इक्वल नहीं है। जैसे कि एक सेट है ए, आ, उसके अंदर आपके चार एलिमेंट है ए बी सी डी। बताओ उसके सामने देखो, जस्ट सामने देखो, यहाँ पे बी सेट है, आपको बताना है कि ए और बी बराबर है या नहीं है। तो क्या इसमें बी में ए बी सी डी आया? बिल्कुल, तो हम बोलेंगे ये आपका इक्वल है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन नंबर सेकंड में चार आठ बारह सोलह, क्या इसमें आ रहा है? चार आ गया, आठ आ गया, बारह नहीं आया, देखो बारह नहीं आया ना, तो एक भी अगर नहीं मिला तो मना कर देना कि इक्वल नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखो दो चार छः आठ दस है, अच्छा दो चार छः आठ दस। अब क्वेश्चन नंबर थ्री के बी वाले में देखेंगे तो यहाँ पे तो आपको बनाना पड़ेगा पहले, तो ये बी का बना लेते हैं यहाँ पे x such that x is positive even integer and जो x की वैल्यू है वो दस से या दस के बराबर है और दस से कम है। तो यहाँ पे बी सेट जो बनेगा वो क्या बनने वाला है, पॉजिटिव इवन, इवन इंटीजर मतलब दो चार छः आठ और दस। दस क्यों लिया? क्योंकि उसने बोला है कि दस भी ले सकते हो और दस से कम लेने हैं, ठीक है जी। तो बताओ इससे ज़्यादा तो बन नहीं सकता, क्या दोनों में सेम आ रहा है? देखो दो चार छः आठ दस, दो चार छः आठ दस, इसका मतलब ये आपका इक्वल सेट है। सेम क्वेश्चन नंबर फोर में देखो, कह रहा है कि x such that x is a multiple of ten, जो x है वो क्या है, टेन के मल्टीपल है, तो इसका मतलब ये लिखा है आपका टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी ऐसे करके लिखा हुआ है, और ऐसे ही टेन के मल्टीपल तो बहुत सारे होंगे, ये हमने एक सेट बना लिया। उसके बाद बी में देखो क्या ऐसा है, दस तो मिल गया, लेकिन यहाँ पे बीस भी मिल गया, लेकिन यहाँ पे पंद्रह फालतू आ गया, यहाँ पे पंद्रह है नहीं, इसका मतलब ए और बी बराबर नहीं है क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। तो आपको आ, इसी तरह से इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन कर लेने हैं, ज़्यादा टफ नहीं है।